दस रुपये और पाँच सेकेंड में ही पता चल जाएगा कि किसी व्यक्ति की किडनी में इन्फेक्शन है या नहीं। दिल्ली आईटी के एक रिसर्च स्कॉलर ने ऐसी स्ट्रिप बनाई है, जिसका पूरा प्रोजेक्ट चंडीगढ़ स्थित सीएसआईआर के इंस्टीट्यूट ऑफ माइक्रोबायल technology इमाटेक में दिखाया गया। यह स्ट्रिप प्रेगनेंसी पता लगाने वाली स्ट्रिप की तरह ही है, जो बगैर किसी मशीन में इंस्टॉल किए किडनी में हो रहे इन्फेक्शन को बता देगी। आईआईटी दिल्ली के बायोमेडिकल इंजीनियरिंग विभाग के डॉक्टर हरपाल सिंह की अगुवाई में रिसर्च स्कॉलर दिनेश ने इस स्ट्रिप को बनाया है। इस स्ट्रिप को अब पेटेंट कराकर मार्केट में लाने की प्रक्रिया चल रही है। दिनेश के मुताबिक किडनी में होने वाली बीमारियों को समय रहते पहचान करने का टारगेट लेकर इस स्ट्रिप को ईजाद किया गया है। इससे बनाने में करीब दो साल का समय लगा है। एक स्ट्रिप को बनाने में चार रुपए का खर्च आया है। अब जब इसकी प्रोडक्शन होगी और कंपनी से लेकर खुदरा केमिस्ट तक इसका मार्जिन लगा दिया जाए तो उपभोक्ता को करीब दस रुपए की एक स्ट्रिप मिलेगी। यह एक प्रेगनेंसी स्ट्रिप की तरह है, जिसे घर पर ही इस्तेमाल किया जा सकता है। बेहद आसानी से यूरिन सैंपल में डिप करना होता है। अगर यह अपने तय मानक से रंग बदल ले तो किडनी में इन्फेक्शन का पता चल जाता है। इसके बाद एडवांस स्तर का टेस्ट एक सपर्क डॉक्टर की सलाह से लैब में कराया जा सकता है, जिसमें पता चल सकेगा कि इन्फेक्शन किस स्तर तक और किस बीमारी को उपजा रहा है।